ये हैं दुनिया की सबसे अजीबो गरीब मचली जिसका नाम है साफिस और ये जो आपको इस मचली के आगे अथ्यार दिख रहा है ये और कुछ नई इसका नाकी है दरसल साफिस को मचलीों के पीस करने के लिए एक मजबूत और लंबा अथ्यार चाहिए था इसलिए इसका नाक काफी लंबा हो गया और नाक के दोनों साइड पैने दाथ है अब आप सोचोगे इतने लंबे नाक के साथ ये खाती और शिकार कैसे करती है दरसल जब भी साफिस किसी मचली के पास जाती है तो ये अपने नाक को तलवार जैसे चला कर उसके पीस कर देती है और ये साफिस सार्क से नहीं बलकि स्टिंग्रे से ब्लोंग करती है इसलिए ए खाना भी स्टिंग्रे के जैसे खाती है साफिस की लंबाई 20-25 फिट हो सकती है वही एक जिराफ 13 फिटी लंबी होती है और वजन की बात करे तो ये 500-635 किलो वजनी होती है अगर आप साफिस बन गए तो आपको हमेशा अपने आगे इतना लंबा नाख दिखेगा वसे एक समय पर साफिस पूरी दुनिया में पाई जाती थी लेकिन चाइना की ट्रेडिशन मेडिशन की वजए से आज ये पूरी दुनिया में पाच हजारी पची है ये तो मचली क्या एलियन की भी ट्रेडिशन मेडिशन बना कर विलूप्त कर देंगे